हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर आपका ये Mbit app open नहीं हो रहा है तो आप इस problem को किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं। वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं करना है, नहीं तो आपका problem जो है सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो चलिए गाइस फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस इस problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स ओपन करनी है। सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का या ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज ऐप्स का या सी ऑल ऐप्स का, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स होंगे वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको Mbit app को ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं ढूंढ लेता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मुझे Mbit app मिल चुका है। इसके बाद इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अगर आपको ये सेटिंग्स ढूंढने में कोई दिक्कत हो रही है, आपको समझ में नहीं आ रही है, तो मैं आपको एक शॉर्टकट बता देता हूँ। इसके लिए गाइस आपको इस Mbit app के ऊपर दो तीन सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके रखना है। इसके बाद ऐप इन्फो का एक ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आप डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, तो गाइस यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज एंड कैचे का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस, इसके बाद गाइस क्लियर कैचे पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है एंड गाइस ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको बैक आ जाना है। इसके बाद गाइस आपको दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन दिख जाएगा परमिशंस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ से परमिशंस को अलाउ कर देना है। तो गाइस इतना कर लेने के बाद गाइस आपको पूरा बैक आ जाना है। इसके बाद गाइस आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इसके बाद गाइस आपको सर्च बार आपको दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे गाइस आपको सर्च कर लेना है Mbit.
इसके बाद गाइस ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको देख लेना है, यहाँ पर आपको ओपन ही दिखना चाहिए। अगर आपको ओपन की जगह पर अपडेट दिख जाता है तो आपको अपडेट पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। इसके बाद गाइस आपको अपना फ़ोन एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद आपका problem जो है सॉल्व हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। थैंक.